आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. The question is mass is 10 kg hanging, area of cross section is 100 centimeter square, length is 20 centimeter and y is 2 into 10 raised to power 11. Find the total elongation. Right. So बच्चों इन दिस क्वेश्चन यहाँ पे हमें क्या दे रखा है कि एक मास है 10 kg का जो कि hanging है और यहाँ पे इसका जो एरिया ऑफ cross section है बच्चों वो 100 सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है और लेंथ यहाँ पे हमें 20 सेंटीमीटर दे रखा है और यहाँ पे हमारा जो यंग मॉडुलस है उसकी वैल्यू दे रखी है 2 into ten raised to power eleven newton per metre square. तो टोटल elongation देखना है कि टोटल elongation कितना आएगा, राइट। तो लेट्स सी बच्चों, यहाँ पे एक मास है 10 केजी का जो कि hanging है बच्चों, राइट। तो इसको हैंग कर देते हैं बच्चों कुछ इस तरीके से, राइट। कुछ ऐसे हैंग है बच्चों और ये 10 केजी का है बच्चों, राइट। ये 10 केजी है तो इसका जो वेट होगा mg वो डाउनवर्ड एक्ट करेगा, राइट। और यहाँ पे इसमें जो elongation होगी बच्चों डेल्टा एल की हो जाएगी, ये हमें देखना है। और यहाँ पे इसका जो लेंथ है बच्चों इनिशियली वो 20 सेंटीमीटर दे रखा है और इसका जो cross section एरिया है वो 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है और यहाँ पे इसका जो मास है बच्चों वो 10 केजी दे रखा है और Young modulus y is equal to two into में ten raise to power eleven newton per metre square दे रखा है यहाँ पे। तो टोटल elongation देखो कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो एज वी नो दैट कि y is equal to क्या होता है बच्चों हमारा, y is equal to होता है स्ट्रेस अपॉन में स्ट्रेन के इक्वल। क्या होता है Young modulus stress by strain के इक्वल। अब यहाँ से स्ट्रेस क्या होता है बच्चों, स्ट्रेस होता है यहाँ पे हमारा फोर्स बाई एरिया और स्ट्रेन होता है चेंज इन लेंथ अपॉन में ओरिजिनल लेंथ, राइट। सो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एफ अपॉन में ए और इंटू में ये आ जाएगा एल इंटू में डेल्टा एल। तो यहाँ से बच्चों अगर डेल्टा एल की वैल्यू देखें elongation कितना आएगा, सो ये वैल्यू आ जाती है हमारी एफ इंटू में L divided by Y into A, right. So delta L is equal to, अब यहाँ से फोर्स किसके इक्वल होगा बच्चों, एम जी के, मास है 10 और जी की वैल्यू यहाँ पे मैं 10 यूज कर रहा हूँ और लेंथ यहाँ पे हमें 20 सेंटीमीटर दे रखा है तो 20 इंटू में ten raise to power minus two, right. और यहाँ से वाई कितना है, Young modulus two into ten raise to power eleven, two into ten raise to power eleven और एरिया कितना दे रखा है यहाँ पे cross section 100 centimetre square, so 100 into में ten raise to power minus four, right. So now बच्चों इसको अगर हम फर्दर सिंप्लीफाई कर लें यहाँ से तो delta L is equal to कितना आ जाएगा यहाँ से हमारा, तो यहाँ से देखो 2 से ये कितनी बार कैंसिल आउट होगा 10 बार, तो ये हो गया ten raise to power three और इधर हो गया ten raise to power minus two और ये कितना आ जाएगा यहाँ से हमारा 100 है ये और ये हो जाएगा ten raise to power nine, राइट, ये ऊपर चला जाएगा 11 हो जाएगा। सो डेल्टा एल की वैल्यू आ गई बच्चों यहाँ से 1 इंटू में ten raise to power minus eight metre. तो बच्चों यहाँ से हमें elongation देखना था कि elongation कितना आएगा। तो बच्चों यहाँ पे हमारी जो elongation आ रही है वो आ रही है 1 into ten raise to power minus eight metre के इक्वल, राइट। सो बच्चों this is the solution for this question. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।